हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आज के इस सेशन में। गाइज, जैसा कि आप सभी जानते हैं, इस सेशन के माध्यम में आप माध्यम से आप लोगों को Jharkhand Current Affairs का प्रैक्टिस सेट करवाया जाता है गाइज, क्यूज टेस्ट के माध्यम से। और ये हमारा प्रैक्टिस सेट बारह है गाइज। जो भी बच्चे अभी तक हमारा प्रीवियस प्रीवियस वीडियो नहीं देखे हैं गाइज, ज़रूर जाकर देख लीजिएगा, बहुत हेल्पफुल होने वाला है गाइज। जो भी बच्चे JSSC CGL एक्साइज कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए जो ये सेशन है गाइज हमारा, वो आपका ब्रह्मास्त्र साबित होने वाला है, क्योंकि आप लोग को Current अफेयर्स से सवाल ज़रूर पूछे जाएंगे गाइज। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Current अफेयर्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाता है किसी भी कंपटीशन एग्जाम के। तो चलिए गाइज स्टार्ट करते हैं आज का सेशन बिना देरी किए हुए हैं। और आज का हमारा पहला सवाल आप लोग के बीच में गाइज, पहला है, झारखंड खेल नीति 2022 में खिलाड़ियों के प्रशिक्षकों यानी कि जो ट्रेनिंग करवाते हैं गाइज के प्रोत्साहन के लिए किस पुरस्कार पुरस्कार का प्रावधान किया गया है। चार ऑप्शन आप लोग बीच है, सही आंसर कमेंट करना है कमेंट बॉक्स में, तो फटाक से कमेंट कीजिएगा गाइज। अगर आंसर पता हो तो जरूर कमेंट करने का प्रयास कीजिएगा। जी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B is the correct answer हो जाएगा दोस्तों। जयपाल सिंह मुंडा पुरस्कार ये प्रोत्साहन के तौर पर दिया जाएगा ट्रे, जो ट्रेनिंग करवाते हैं खिलाड़ियों को। चलिए क्वेश्चन नंबर टू है गाइज, नवंबर 2022 में किस स्थान पर बाईसवां अंतर्राष्ट्रीय सरना धर्म महासम्मेलन का आयोजन किया गया? मोस्ट पीवाई क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टू। चलिए मिला लीजिए, इसका सही जवाब होगा guys option number B is the correct answer हो जाएगा लुगुबुरु घंटाबाड़ी, जो कि हमारे ये बोकारो जिला के गोमिया प्रखंड के अंतर्गत एक गांव है गाइज ललपनिया, वहां पर ये आपका धर्म स्थान है जो कि संथालियों का बहुत ही पवित्र स्थान है गाइज। यहाँ पर प्रत्येक वर्ष आपका धर्म सम्मेलन होता है गाइज, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री है गाइज, हाल ही में झारखंड राज्य के झारखंड राज्य के लिए सांस्कृतिक रूप से अलग जगाने वाले ईश्वरी प्रसाद का निधन हो गया है, उन्होंने किस संघ की स्थापना की थी गाइस? चार ऑप्शन आप लोग बीच है, सही आंसर कमेंट करने का प्रयास जरूर कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री जी मिला लीजिए, बिल्कुल सही जवाब होगा option number A is the correct answer होगा दोस्तों। छोटा नागपुर सांस्कृतिक संघ की स्थापना की थी, जो कि हाल ही में इनका निधन हो चुका है गाइस। निधन से सवाल रहेंगे, याद रखिएगा, पूछ पूछ देंगे कि किससे बिलोंग करते हैं, तो ये अलग जगह आने वाले थी सांस्कृतिक रूप से। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ है गाइस, संयुक्त राष्ट्र महासभा में संबोधन करने वाले अधिकारी स्नेहा दुबे का जन्म झारखंड के किस शहर से हुआ था? ये संयुक्त यानी कि यूएनओ में संबोधन करने वाले अधिकारी है गाइस स्नेहा दुबे, बताना है कि इनका जन्म झारखंड के किस स्थान पर है, ये भी इंपॉर्टेंट सवाल बनता है गाइस। क्वेश्चन नंबर फोर्थ बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D is the correct answer हो जाएगा दोस्तों, जमशेदपुर की रहने वाली है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है दोस्तों, 8 फरवरी 2023 को केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिकी और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने झारखंड के 3 स्थानों पर सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क का स्थापना करने की मंजूरी दी। इनमें से कौन सा स्थान शामिल नहीं है? देखिए नहीं वाला पूछा गया है गाइस, तो बताइए सही आंसर क्या होगा चार ऑप्शन में गाइस। बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, मिला लीजिएगा option A is the correct answer हो जाएगा गाइस। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का सही जवाब होगा ऑप्शन ए, रांची में जो है नहीं बनेगा, बाद बाकी बोकारो, धनबाद और जमशेदपुर ये तीन स्थान पर बनाने का मंजूरी मिल चुका है गाइस, ध्यान रखिएगा, है ना, रांची मत मार के आ जाइएगा, दिक्कत हो जाएगा आप लोग के साथ। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है दोस्तों, 23 जून 2022 को संपन्न मांडर विधानसभा उपचुनाव में कौन विजयी हुआ? मोस्ट पीवीआई क्वेश्चन है, पॉलिटिक्स का बहुत ही फेवरेट सवाल है गाइस। क्वेश्चन नंबर सिक्स जी गाइस बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा option B is the correct answer हो जाएगा, शिल्पी नेहा तिर्की। ठीक है, ये कांग्रेस के उम्मीदवार है जो कि विजयी रही उपचुनाव विधानसभा का जो 23 जून 2022 को संपन्न हुआ था मा, मांडर का, ये शिल्पी नेहा तिर्की जी। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन है गाइस, झारखंड के किन दो कुलपतियों को कर्नल की मानद उपाधि से सम्मानित किया गया है? Most VVI question, question number seven बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D is the correct answer हो जाएगा दोस्तों, बी और सी दोनों सही होंगे। ठीक है, डॉक्टर मुकुल नारायण देव और डॉक्टर सोनाझरिया मिंज, ये दोनों को गाइज कुलपति, कुलपति हैं, है ना, तो आपका कर्नल की मानद उपाधि से सम्मानित किया गया है डॉक्टर मुकुल नारायण देव और डॉक्टर सोनाझरिया को। चलिए क्वेश्चन नंबर एट है दोस्तों, clean to green on wheels अभियान की शुरुआत कहाँ से की गई है? चार ऑप्शन आप लोगों के बीच है, सही आंसर जरूर कमेंट करने का प्रयास कीजिए। क्वेश्चन नंबर एट जी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option B is the correct answer हो जाएगा दोस्तों, जमशेदपुर में। ठीक है, जमशेदपुर से शुरुआत की गई किया गया है आपका clean to green on wheels अभियान। चलिए next question, question number nine है दोस्तों आप लोगों के बीच में, झारखंड के किस शहर में देश के दूसरे सबसे बड़े शिवलिंग की स्थापना की जाएगी? वाह, मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है गाइस, इंटरेस्टिंग सवाल है, स्टेटिक में बनने वाला सवाल है गाइस। क्वेश्चन नंबर नाइन, तो सही आंसर जरूर कमेंट करने का प्रयास कीजिए। बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A is the correct answer हो जाएगा रांची में गाइस। ठीक है, ऑप्शन ए सही जवाब होगा। ठीक है, झारखंड के किस शहर में? रांची में सबसे बड़ा, दूसरा सबसे बड़ा शिवलिंग। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन तो थोड़ा एलिमिनेट है गाइस, इसलिए इसको छोड़ देते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन पढ़ लेते हैं। हाल ही में फॉरेस्ट सॉयल हेल्थ कार्ड जारी करने वाला पहला राज्य कौन बना है गाइस? क्वेश्चन नंबर इलेवन, जब पहला है तो इंपॉर्टेंट है गाइस। क्वेश्चन नंबर इलेवन जी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, option number D is the correct answer हो जाएगा, ठीक है, झारखंड। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, झारखंड के सालगे हांसदा किस जिले के हैं जिन्हें साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है गाइस, यानी कि पुरस्कृत किया गया। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, चार ऑप्शन आप लोग बीच, सही आंसर कमेंट करने का प्रयास जरूर कीजिए। जी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, option number A is the correct answer हो जाएगा दोस्तों, जमशेदपुर, ठीक है। किस जिले के हैं? तो जमशेदपुर के हैं। कौन? सालगे हांसदा, याद रखिएगा। साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार 2022 से इन्हें सम्मानित किया गया। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, झारखंड के किस जिले में आमदा खादी पार्क परिसर में गांधी संग्रहालय की स्थापना की गई है गाइस? क्वेश्चन नंबर थर्टीन, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, option number D is the correct answer होगा दोस्तों, सरायकेला खरसावां में। किस जिले में? सरायकेला खरसावां में। Option D is the correct answer question number thirteen का। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है गाइस, जो कि मोस्ट वीवीआई सवाल भी है। सावित्री बाई फुले किशोरी समृद्धि योजना में कुल कितनी राशि देने का प्रावधान है गाइस? मोस्ट वीवीआई सवाल है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन गाइस, जरूर पूछा जाएगा यह सवाल, नोट कर लीजिएगा। जी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, option number D is the correct answer होगा, चालीस हजार, ठीक है। ये आपका, आपका स्त्रियों के लिए ज़्यादा बेहतर योजना है गाइस, ठीक है, जो लड़की हैं उनके लिए चालीस हज़ार टोटल दिया जाएगा और ये आपका चालीस हज़ार किस्त बाय किस्त दिया जाएगा गाइस। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, जो कि आज का हमारा लास्ट सवाल है गाइस। हर एक सेशन में आप लोगों को पंद्रह क्वेश्चन प्रैक्टिस करवाया जाता है Current affairs का, और ये हमारा लास्ट सवाल है। सीएम सपोर्ट का पूर्ण रूप बताना है गाइस, क्या होगा? चार ऑप्शन आप लोगों के बीच है, सही आंसर कमेंट करने का प्रयास जरूर कीजिए गाइस। जी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, option number C is the correct answer हो जाएगा दोस्तों। चलिए chief minister subsidy for purchase of petrol for riding two wheelers scheme, ये सही जवाब है, ठीक है ना। तो आज का ये सेशन यहीं पर समाप्त होता है गाइज। ये सेशन आप लोगों को कैसा लगा कमेंट बॉक्स के माध्यम से फीडबैक जरूर दीजिएगा, ठीक है। अच्छा लगा तो सेशन को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा दोस्तों के बीच में, और फिर मिलेंगे अगले सेशन में गाइज। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।